जब भी हम कोई आयरन खरीद के लाते हैं तो कुछ मंथ्स के बाद आपने नोटिस किया होगा कि उसका हीटिंग कॉइल्स बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। कपड़े आयरन करते टाइम सोल प्लेट पे कपड़ा चिपक जाता है और बार बार आयरन करने पे भी कॉटन कपड़ों पे जो छोटे छोटे क्रीज होते हैं वो भी जल्दी नहीं जाते। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम बहुत सस्ता देख के एक चीप ब्रांड का आयरन खरीद लेते हैं जो हमारे लिए बिल्कुल यूजलेस होता है। इसलिए इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कोई भी आयरन खरीदने से पहले हमें किन किन ज़रूरी बातों को ध्यान में रखना चाहिए और five best of best iron का रिव्यू भी करने जा रहा हूँ जो लॉन्ग लास्टिंग, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और अच्छी हीटिंग परफॉर्मेंस के साथ आती है। और हमेशा की तरह इन सभी आयरन का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसे आप बाद में चेकआउट कर सकते हैं। तो बेसिकली दो टाइप्स के आयरन इंडिया में ज़्यादा पॉपुलर है, एक है ड्राई आयरन, दूसरा स्टीम आयरन। सो यहाँ पे आपने नोटिस किया हो कि जब भी आप ड्राई आयरन यूज़ करते हो तो आपको वो आयरन फिनिशिंग देखने को नहीं मिलता, चाहे आप उस एरिया पे जितनी बार भी आयरन कर लो व्रिंकल्स थोड़े बहुत रह ही जाते हैं और ये आयरन मोटे कपड़ों के लिए भी सूटेबल नहीं होता। बट इसकी जगह आप स्टीम आयरन यूज़ करते हो तो आपको परफेक्ट आयरनिंग देखने को मिलता है बिना कोई व्रिंकल्स के, क्योंकि इस आयरन में छोटा सा वाटर टैंक होता है जिसमें पानी डालते हैं और ये पानी स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। और जब आप आयरन करते हैं तो आपको प्रेशर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, काफ़ी स्मूथली आयरन हो जाता है। इसलिए मैं हमेशा यही रिकमेंड करता हूँ, थोड़े से पैसे ज़्यादा लगेंगे बट आप एक स्टीम आयरन लेने का ट्राई करें। नेक्स्ट आपको ये भी ध्यान में रखना है कि आयरन का जो बेस होता है, मतलब जो सोल प्लेट होता है, उस पर नॉन स्टिक कोटिंग ज़रूर होनी चाहिए ताकि आयरन करते टाइम आपके नए और महंगे कपड़े पे चिपके ना। नेक्स्ट हमें कितने पावर वाला आयरन लेना चाहिए, तो अगर ड्राई आयरन लेने जा रहे हैं तो कम से कम 1000 से 1200 वाट्स तक का ले सकते हैं और अगर स्टीम आयरन लेने जा रहे हैं तो 1400 से 2400 वाट्स तक का ले सकते हैं ताकि फास्ट और परफेक्ट हीटिंग देखने को मिले। आयरन में टेम्परेचर कंट्रोल नॉब ज़रूर होना चाहिए जिससे आप अलग अलग फैब्रिक के हिसाब से टेम्परेचर एडजस्ट कर सके ताकि कपड़े ओवर हीट के वजह से ख़राब ना हो। और लास्टली आपको ये भी देखना है कि जो भी आयरन आप परचेस करने जा रहे हैं उस पर ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी होनी चाहिए, क्योंकि जितनी लॉन्ग वारंटी होगी समझो उसकी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस उतनी बेटर होगी। ओके सो इन्हीं सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए मैं five best of best iron का रिव्यू करने जा रहा हूँ। बट उससे पहले आपको वीडियो यहाँ तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है Usha L Armor dry iron. आगे मैं कुछ स्टीम आयरन भी बताने वाला हूँ, सो इस वीडियो में बने रहे। सो अगर आपका बजट बहुत कम है और आपको एक ड्राई आयरन ही लेना है तो उषा के इस मॉडल के साथ जा सकते हैं जो 1100 वाट्स पावर के साथ आता है। और इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये फुल्ली प्लास्टिक कवर बॉडी के साथ आता है जिससे शॉक और बर्निंग से सेफ्टी बनी रहती है। और इसके सोल प्लेट पे ब्लैक नॉन स्टिक कोटिंग भी किया गया है ताकि कपड़े आयरन करते टाइम चिपके ना। इसमें एडजस्टेबल टेम्परेचर कंट्रोल नॉब भी मिल जाता है जिसमें पांच फैब्रिक सेटिंग देखने को मिलता है जिसे आप फैब्रिक के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। और इसके साथ इंडिकेटर लाइट भी मिल जाता है। 180 डिग्री सिविल पावर केबल दिया गया है ताकि वायर जब बेंड हो जाए तो ये कटे ना। और इसका लेंथ 1.8 मीटर लॉन्ग है।
ये एक आईएसआई सर्टिफाइड सेफ़ आयरन है, जिसमें थर्मल फ्यूज प्रोटेक्शन मिल जाता है, जो ओवर हीट से प्रोटेक्ट करता है। 550 ग्राम वेट है इसका, जो कि काफ़ी लाइट वेट है, ताकि आयरनिंग करते टाइम ज़्यादा हेवी फील ना हो हाथों में। और इसके प्राइस की बात करूँ तो ये 450 से 550 के आसपास मिल जाता है। उषा के इस प्रोडक्ट पे दो साल की वारंटी मिलती है और इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी मैंने नोट डाउन किए हैं। तो सबसे पहले ये काफ़ी बजट फ्रेंडली है, लाइट वेट है, डिज़ाइन भी अच्छा है, नन स्टिक सोल प्लेट मिल जाता है, थर्मल फ्यूज प्रोटेक्शन मिल जाता है, बट इसे हेवी और कॉटन क्लॉथ्स के क्रीज पूरी तरह नहीं जाता। इस आयरन का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहाँ से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके, सो मेरे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है Bajaj D X six dry iron. अगर आपको 360 डिग्री स्विवेल केबल और जर्मन कोटिंग टेक्नोलॉजी वाला ड्राई आयरन लेना है तो बजाज के इस मॉडल के साथ जा सकते हैं, जिसका पावर कंजम्पशन 1000 वाट्स है। इसकी outer body sturdy plastic material की बनी है और इसके सोल प्लेट पे नन स्टिक कोटिंग तो मिल ही जाता है और साथ ही एंटी बैक्टीरियल जर्मन कोटिंग भी किया गया है, which is good. इसमें 180 डिग्री की जगह 360 डिग्री स्विवेल पावर कोट दिया गया है और इस वायर का लेंथ 1.8 मीटर है। इस आयरन का वेट 650 ग्राम के आसपास है और ये आपको 500 से 600 के लगभग पड़ जाता है। बजाज का ये प्रोडक्ट दो साल की वारंटी के साथ आती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो ड्राई आयरन और ब्रांड के हिसाब से प्राइस सही है इसका। लाइट वेट है, 360 डिग्री स्विवेल कोड मिल जाता है, नन स्टिक और एंटी बैक्टीरियल कोटिंग किया गया है और बजाज की कस्टमर सर्विस भी काफ़ी अच्छी और फास्ट है। बट इसमें भी आपको हेवी और कॉटन क्लॉथ्स के क्रीज के लिए आपको अलग से पानी स्प्रे करना पड़ेगा। इसका भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, सो मेरे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है Philips का G C nineteen zero five steam iron. Philips का ये स्टीम आयरन सोल प्लेट के होल से स्टीम तो जनरेट करता ही है और साथ ही इसमें स्प्रे फंक्शन भी मिल जाता है, जिससे हेवी और कॉटन क्लॉथ्स के क्रीज को ईजिली मिटा सकते हैं। और ये स्टीम आयरन 1440 वाट्स पावर के साथ आता है। इसका आउटर बॉडी प्लास्टिक मटेरियल का बना है, जिसमें 180 ml water tank container दिया गया है और इसके बेस में नन स्टिक सोल प्लेट मिल जाता है। टेम्परेचर कंट्रोल नोब के साथ इसमें स्प्रे बटन और स्टीम कंट्रोल नोब भी दिया गया है और जब आप इसे यूज करोगे तो पर मिनट 17 ग्राम कंटिन्यूअसली स्टीम जनरेट करता रहता है। ये एंटी ड्रिप फीचर के साथ भी आता है, जिससे स्टीम होल से वाटर लीकेज का दिक्कत नहीं आता है। इसमें 1.8 मीटर लॉन्ग और 360 डिग्री स्विवेल पावर कोड मिल जाता है और जैसा कि ये स्टीम आयरन है तो इसका वेट भी थोड़ा ज़्यादा होगा, जो कि एक केजी है। और प्राइस की बात करूं तो 1400 से 1700 के आसपास ये पड़ जाता है। Philips के इस आयरन पे दो साल की वारंटी मिलेगी और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो सबसे पहले ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है। आयरनिंग फिनिशिंग काफ़ी अच्छा निकाल कर देता है, स्प्रे फंक्शन भी इसमें मिल जाता है, फास्ट हीटिंग देखने को मिलता है, कस्टमर सर्विस भी इसका अच्छा है। बट अगर इसका सोल प्लेट सेरेमिक का होता तो और भी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता। इसका भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर टू पर आता है Morphy Richard super glide steam iron. इस स्टीम आयरन में सबसे बेस्ट ये है कि ये सेरेमिक कोटिंग के साथ आता है, जो थोड़ी कॉस्टली ज़रूर होती है बट इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग रहता है, हीट प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट होता है और ये कभी कपड़े पे चिपकता नहीं है। इसके सोल प्लेट पे 46 होल्स दिए गए हैं बेटर स्टीम के लिए और ये आयरन 2000 वाट्स के साथ आता है, जिसमें काफ़ी फास्ट हीटिंग भी देखने को मिलता है। इसमें 350 ml का लार्ज वाटर टैंक दिया गया है। Temperature control knob, spray button, steam button और स्टीम कंट्रोल स्लाइडर भी मिल जाता है। मतलब स्टीम कंट्रोल स्लाइडर से आप स्टीम को कम या ज़्यादा कर सकते हैं व्रिंकल्स के अकॉर्डिंग। एंटी कैल्क फंक्शन भी मिल जाता है जो वाटर कंटेनर के कैल्शियम डिपॉजिट को सेल्फ क्लीन करता है। यह भी आईएसआई अप्रूव्ड स्टीम आयरन है जो सेफ्टी फीचर के साथ आता है। 360 डिग्री स्विवेल पावर कोड इसमें मिल जाता है जो 1.8 मीटर लॉन्ग है। इसका वेट थोड़ा ज़्यादा है जो कि 1.5 केजी है और ये स्टीम आयरन आपको 1800 से 2000 के आसपास पड़ जाता है। कंपनी इस प्रोडक्ट पे दो साल की वारंटी देती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो लार्ज वाटर टैंक इसमें मिलेगा, 46 स्टीम होल इसमें दिया गया है, सेरेमिक सोल प्लेट मिल जाता है, इसमें भी स्प्रे फंक्शन मिल जाता है, ऑटो क्लीन फीचर इसमें दिया गया है, बट वायर की क्वालिटी और थोड़ी बेटर हो सकती थी। इसका भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। ओके सो फाइनली मेरे लिस्ट में नंबर वन पर आता है Philips easy speed steam iron. This is one of my favourite steam iron. जब आप इसका कस्टमर फीडबैक देखोगे तो लोगों ने 4.3 स्टार की रेटिंग दी है, जो कि आयरन में सबसे बेस्ट रेटिंग है, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस और स्टीम क्वालिटी बहुत ही शानदार है कंपेयर टू अदर आयरन। ये स्टीम आयरन 2400 वाट्स पावर के साथ आता है, जिसमें फास्ट हीटअप और पावरफुल स्टीम जनरेशन परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसकी आउटर बॉडी ड्यूरेबल प्लास्टिक की बनी है, जिसमें 250 ml तक का पानी फिल कर सकते हैं और इसके भी सोल प्लेट पे सेरेमिक कोटिंग देखने को मिलेगा। इसमें temperature control knob, steam button और कैल्क क्लीनिंग स्लाइडर मिल जाता है। इसके स्टीम होल से 30 ग्राम पर मिनट कंटिन्यूसली स्टीम जनरेट होता है और 150 ग्राम स्टीम सॉर्ड हार्ड क्रीजेस पे यूज भी कर सकते हैं, which is good. इसमें भी एंटी ड्रिप फीचर मिल जाता है, जिससे वाटर लीकेज की प्रॉब्लम नहीं होगी। 1.9 मीटर इस केबल का लेंथ है, जो 360 डिग्री स्विवेल कोट के साथ आता है। इसका वेट 1.2 केजी है और जैसा कि ये एक प्रीमियम और लॉन्ग लास्टिंग आयरन है तो इसका प्राइस भी थोड़ा ज़्यादा है, जो 2600 से 2900 के आसपास पड़ जाता है। बट अगर आप परचेस करने टाइम कार्ड वगैरह यूज़ करेंगे तो कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी आपको मिल जाता है। फिलिप्स का ये स्टीम आयरन दो साल की वारंटी के साथ आती है और इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है इसका, 30 ग्राम पर मिनट स्टीम जनरेट करता है, फास्ट हीटिंग देखने को मिलता है, सेरेमिक सोल प्लेट भी इसमें मिल जाएगा। ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है इसका।
बट जैसा कि ये 2400 वाट्स का है तो ये थोड़ा ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी भी कंज्यूम करेगा और प्राइस भी थोड़ा इसका ज़्यादा है। और हाँ गाइज, मैंने सभी आयरन का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो एक बार सभी का प्राइस ज़रूर चेकआउट करें क्योंकि वेबसाइट पे इन पे अच्छी अच्छी सेल चलती ही रहती है। सो आई होप आयरन से रिलेटेड जो भी आपका कन्फ्यूज़न था वो क्लियर हो गया होगा। बट फिर भी कोई सवाल या कन्फ्यूज़न हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दो, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और इस चैनल पे मैं हमेशा इसी तरह का डिटेल वीडियोज़ लाता रहता हूं, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.